Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और देखिए मैं कहाँ आई हूँ, मेरे पीछे का व्यू कितना ब्यूटीफुली नेचर है। तो मैं आई हूँ डाली और घास लेने। तो व्लॉग बनाने का मन तो नहीं है मेरा, पर चलो बहुत टाइम हो गया है, थोड़ा सा शूट कर लेती हूँ, सोचा मैंने। सबसे पहले आपको दिखाती हूँ मैं मॉर्निंग व्यू कि कितना ब्यूटीफुल है यहाँ पर। उसके बाद मैं थोड़ी सी आग जला लूँगी क्योंकि यहाँ पे कहीं भी धूप नहीं है। मॉर्निंग व्यू, धूप जो है अभी बहुत दूर दूर पहाड़ियों पे है और यहाँ पे तो है नहीं जहाँ मैं हूँ ना। तो ऊपर ऊपर की पहाड़ियों पे धूप आई हुई है। और ये हमारा खेत है। पहले ना इसमें धान की फसल लगाते थे। बहुत चौड़ा सा ना, ये मेरा डॉगी पर पहुँच गया है। तो ये जो बड़ा सा खेत दिख रहा है ना आपको, इसमें अभी घास ही काटते हैं। ये देखो घास ही है इसमें अभी ना, घास ही काटते हैं। पहले इसमें धान लगाते थे। तो चलते हैं दोस्तों, थोड़ी सी मैं आग जलाऊंगी ना पहले, तो मैं चढ़ जाऊंगी बस। इसको बोलते हैं हमारे टोडे, जो चढ़ने पड़ते हैं ना ऊपर वाले खेत में जाने के लिए, इसको हम टोडे बोलते हैं सोलन में। और यहाँ पे क्या बोलते हैं सिरमौर में, तोड़ा बोलते शायद, तोड़ा पता नहीं क्या बोलते हैं, भूल गई मैं। <clears throat> चलो पहले चढ़ो ऊपर। <clears throat> जलाऊं क्या मैं आग? जलानी तो पड़ेगी, पर उसके लिए थोड़ी सी लकड़ी तो चाहिए होगी। यहाँ पे है कुछ सूखी लकड़ियाँ, इनको इकट्ठी कर लेती थोड़ी सी, थोड़ी सी नाम मात्र जलाऊंगी मैं, ताकि मेरे हाथ ज़्यादा ठंडे ना हो। ज़्यादा ठंडा से हाथ में लगती है ना। कहाँ जलाऊँ? यहीं जला लूँ। और यहाँ पे ना सराल इकट्ठा किया हुआ है, मतलब ये ना पाइन लीव सूखे हुए, ये चील की पत्तियाँ, ताकि जब बरसात होती है ना तो हमारे ओबरे में जो होता है पशुओं के नीचे बिछाने के काम आते हैं। ओबरे गिल्ले से जाते हैं ना नीचे, जब ठंड में भी बिछाते हैं वैसे तो, तो पशुओं के नीचे बिछाते हैं इनको, ताकि उनको ठंड ना लगे। बाकी इसको आग जलाने के काम भी आते हैं। अभी देखो मैं जलाऊंगी इससे आग। हमने लिया थोड़ा सा सराल, उसके ऊपर रखूँ नहीं, इसमें आग लग जाएगी सारे इसमें, और दूर से जलाती हूँ। ये मैंने टोपी रखा, तो जी मेरा कैमरा टेढ़ा हो गया है। जो जुगाड़ू व्लॉग व्लॉगर होते हैं उनके साथ ऐसे होता है, उनको कैमरा फ़ोन करने में टाइम लग जाता है। टेम्परेरी बेस ऐसे ही जला रही हूँ उसमें, ताकि मेरे हाथ ठंडे ना हों। अब तो मैं दिख रही हूँ, फ़ोन खुद ही खिसक गया मेरा। तो ये मैंने पतली पतली सी जला ली है। अच्छा, इतने ठंडे हो गए ना हाथ।
और मैं मना कर रही थी माचिस लाने को, पर मेरे हस्बैंड ने बोला कि बहुत ठंड होती है कि ले जाओ ले जाओ, और सच में काम भी आ रही है। तो कई बार ना बड़ों की बातें मान लेनी चाहिए, अपना ही फ़ायदा होता है ना। धुआं तो दिख गया है, बस जल्दी जाइए थोड़ी, तो मैं अपना काम तो शुरू करूँगी। ये रही थोड़ी सी आग जला ली है मैंने इधर। हाय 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 हाय। तो पहाड़ी लोग पता है कैसे होते हैं, चाहे जो मर्जी प्रॉब्लम आ जाए काम तो आपको करना ही है, तो उसका अल्टरनेटिव आपको निकालना ही होता है सॉल्यूशन, क्योंकि धूप आने में तो अभी बहुत टाइम लग जाएगा ना इधर, इधर आती भी कम ही है धूप, पर टाइम से घर में तो पहुंचना ही है ना घास लेके। जितने भी पेड़ है ना उनको काटता नहीं है कभी, बचपन से जैसे ग्रो हुए हैं ना ये वैसे ही है। तो सिरमौर में क्या है, जो ये चील की लकड़ी है ना कम यूज़ करते हैं जलाने के लिए। जो मेरे उस सिर के ऊपर है ना पेड़ यहाँ पे, इसको भी नहीं काटा है। देखो इसमें सारी टहनियाँ वैसी, सारी ब्रांचेस इसकी वैसी है। ये देखो मैक्सिमम पेड़ यहाँ पे सारे ऐसे ही है। मेरी मम्मी देख लेगी ना इसको तो पागल हो जाएगी, क्योंकि हमारे सोलन में क्या होता है ना, एक पेड़ वो दिखाती हूँ, जैसे ये है ना इधर देखो, ये जैसे ग्रो हुआ है ना शुरू से वैसा ही है पूरा, इसको एक टहनी भी नहीं काटी इसमें से, इस चील के पेड़ में से, ये जो यहाँ पे। तो सोलन में क्या होता है ना कि टमाटर बहुत ज़्यादा लगाते हैं ना, तो टमाटर को सपोर्ट करने के लिए चाहिए होते हैं मतलब झाम्बे, झाम्बे मतलब लकड़ियाँ जो लगाते हैं साइड में डंडे से लगाते हैं टमाटर को सपोर्ट करने के लिए। कहीं कहीं तो बांस के भी लगाते हैं ना, बांस के, लेकिन जहाँ बांस नहीं होता है वहाँ पर चील की यूज़ होते हैं मैक्सिमम। तो सोलन में क्या होता है कि मैक्सिमम पेड़ आपको कटे हुए मिलेंगे। जैसे यहाँ पे है ना, मतलब पूरे पूरे साबुत ही है पेड़, चील के पेड़ ज़्यादा कटे हुए नहीं है, क्योंकि यहाँ पे टमाटर कम लगते हैं इधर, मैक्सिमम अदरक वगैरह अरबी वगैरह ही लगता है। तो मैंने मेरे पीछे देखो धुआं ही धुआं हो चुका है थोड़ा सा। <laughs> तो चलो अब मैं थोड़ा काम करती हूँ, ये काटना है मुझे, तो मिलते हैं थोड़ी देर में।
तो दोस्तों मैं यहाँ आपको दिखाती हूँ एक नई चीज़, नई तो नहीं है, है तो पुरानी, अब तो इसका ट्रेंड ही ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ आपको दिख रहा है ना, ये खुदाई करी हुई है, जैसे तालाब होते थे ना पहले। तो ये है जोड़ी टाइप, हमारे Himachal में बोलते हैं इसको जोड़ी। पशुओं के लिए पानी पीने के लिए ना पहले ऐसे खुदाई करते थे ना, और तालाब जैसा बना देते थे मतलब। तो ये शायद गवर्नमेंट के थ्रू बनी थी, ये पंचायत के थ्रू, और बहुत बड़ी सी बनाई थी ये मतलब। देखो जहाँ पर दिख रहा है ना वो, ये इसकी बाउंड्री है परे। आइए देखो, तो इसमें क्या मुझे लगता है पानी सेव नहीं हुआ। जैसे पानी ऐसे बनाते थे ना पहले, बहुत बड़ी बनाई है ये नरेगा वगैरह के थ्रू। तो पशुओं को पानी पीने के काम आती थी ये। अभी भी है हमारे जंगल में जहाँ पानी भी होता है भरा हुआ, पर इसमें कोई पानी पूनी नहीं है भरा हुआ, ऐसी है ये। पर बनाई तो बहुत अच्छी थी ये, कितनी ऊंची है देखो। अगर पानी होता ना, मैं आपको दूर से दिखाती हूँ कितनी बड़ी है। तो गांव-गांव में आपको देखने को मिल सकती है, जोड़ या जोड़ी बोलते हैं ना इसको। ये देखो कितनी बड़ी बनाई थी ये, पर इसमें पानी नहीं इकट्ठा हुआ। दोस्तों तो मैंने काट लिए डालियाँ। तो ये है गाय का चारा, ये भी चिम्बल कुछ मैंने बांध ली है परे अपने, अभी ले जा रही हूँ मैं इसको रस्सी में बांधने के लिए। और ये है बकरियों का खाना, ये छोटे छोटे पत्तों वाली काथी जिसके बड़े लीव्स है। ये है दाई, इसको दाई बोलते हैं, डाली का नाम, ये काथी। तो चलो अब फटाफट से मैं इनको क्लोज़ करके अपना भार बांध लेती हूँ, फिर बातें करेंगे मिलके। दोस्तों मैंने बाहर भार अपना बांध लिया है और ये थोड़ा ज़्यादा ही कट गया है ना, भारी हो जाएगा शायद। और अब मैं जाऊँगी घर। जो चील के पेड़ दिखे ना पार, यहाँ से उतरूँगी मैं नीचे को।
और इन चील के पेड़ों से नीचे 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 उतरूँगी, जहाँ ये घर है और नीचे है बस मेरा गाँव। फिर वहाँ जाके बात करते हैं। यहाँ से ना मेरा गाँव भी दिख जाएगा। थोड़ी सी धूप भी सेक लेंगे, फिर मुझे घर भागना है जल्दी जल्दी। और ये देखिए मेरा गाँव दिख रहा है नीचे थोड़ा सा, ये लाल लाल से घर और ये मंदिर वगैरह। तो बस जो ये पार घर दिख रहे हैं, यहाँ से जाऊँगी मैं नीचे नीचे को, इन चील के पेड़ों से होती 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 हुई नीचे नीचे को, और सड़क आएगी और घर। तो फाइनली धूप आ चुकी है और सुबह के बज रहे हैं ना दस बज रहे हैं सुबह के, साढ़े दस होने वाले हैं। तो अब बस मुझे घर जाना है। तो मुझे आपको बताना था कि जो मेरी तरह यूट्यूब पर नए नए अभी सीख रहे हैं ना काम, या यूट्यूब पर आने की सोच रहे हैं, <clears throat> तो यहाँ पे ना बहुत मेहनत करनी पड़ती है। और मेरे साथ पता है क्या हुआ यहाँ पे, सबसे इम्पोर्टेंट पता है क्या है, मतलब न्यू जो क्रिएटर है उनके लिए कंसिस्टेंसी। अगर आप कंसिस्टेंसी आपकी इफ़ेक्ट होती है ना, आप कंटिन्यूटी में नहीं डाल रहे वीडियो या जो भी व्लॉग नहीं डाल रहे आप, जैसा भी आपका चैनल है एक्टिव नहीं हो अगर आप कुछ टाइम के लिए, तो क्या होता है कि हमारा चैनल पूरी तरह से इफ़ेक्ट हो जाता है। जैसे मेरे चैनल को दो तीन महीने पहले मैंने स्टार्ट किया था ना, एज ए हॉबी स्टार्ट किया था, क्योंकि मुझे मेमोरीज़ क्रिएट करना बहुत पसंद है। जैसे कुछ सालों बाद जब मैं मुड़ के देखूँगी ना कि मेरी क्या क्या मेमोरीज़ है इस चैनल पे, जब मेरे बच्चे छोटे थे, अभी बड़े हो जाएंगे तो देखेंगे कि हम पहले कैसे थे, हम कैसे रहते थे, या जो भी सबका होता है अपना अपना। तो लेकिन जब हम एज ए हॉबी क्रिएट किया था, लेकिन जब हम कहीं पे मेहनत करते हैं ना, किसी चीज़ को ज़्यादा टाइम देते हैं और मुश्किल से उस उसके लिए टाइम निकालते हैं उस काम के लिए, तो लगता है कि मेहनत हमारी बेकार नहीं जानी चाहिए। तो मेरे साथ हुआ कि क्या कि <laughs> चैनल मोनेटाइज कराने के लिए एक हज़ार जो हमें चाहिए होते सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम चाहिए होता है। तो मेरे एक हज़ार तो हो ही जाएंगे, अभी छः सौ कुछ है मेरे अभी सब्सक्राइबर का, तो कोई इशू नहीं था। पर वॉच टाइम जो था मेरे चैनल पर हो चुका था एक हज़ार घंटे के आसपास, नौ सौ पैंसठ घंटे मैंने कंप्लीट कर लिए थे अपने। तो जैसे मैंने बीच में गैप लिया ना, ब्रेक लिया, तो क्या हुआ कि जब हम एक्टिव नहीं होते ना, तो जो सारा वॉच टाइम होता है ना वो खुद ही ज़ीरो होने लगता है। तो अभी मेरा वॉच टाइम दो सौ घंटे बचा है बस। वो जो मेरी मेहनत थी ना वो सारी बेकार चली गई है, मतलब जो इतना सारा वॉच टाइम मैंने गेन किया था मेहनत करके। तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा कुछ शूट कर लेते हैं और बीच बीच में डालती रहूँगी मैं कुछ ना कुछ ना। वैसे मेरा मन नहीं है व्लॉग बनाने का या व्लॉगिंग करने का, पर चलो आपसे जुड़े रहेंगे।
तो <clears throat> जो नया क्रिएटर है तो ये देख लीजिए, यहाँ पे ऐसी ऐसी चीज़ें भी face करनी पड़ती हैं, ये मुझे नहीं पता था, अभी पता लगा मुझे। तो अब मैं चलती हूँ घर, क्योंकि मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना है बिल्कुल भी। ये मैंने प्रॉमिस किया है नए साल के लिए खुद से। तो अब तो अच्छी खासी धूप आ गई देखो आसपास। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए दिन के साथ और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहिए और अपना प्यार यूं ही बनाए रखिए मेरे चैनल के साथ। तो टेक केयर, बाय बाय।